Hello friends, welcome back to your channel Accounts Guru. Myself Doctor Vikas Vijay, author of Together with Accountancy and Business Studies. Friends, एक लास्ट वीडियो जो मैंने आपको 10th की Marks POLICY के बारे में डाली, वो आप लोगों ने इतना इतना लाइक किया। सबसे पहले बहुत thanks a lot. और आपके कमेंट्स मैंने पढ़े, बहुत सारी क्वेरीज थी आपकी, उन क्वेरीज के लिए मैं ये वीडियो लेके आया हूँ। Class 10th के, अ, सभी टीचर स्टूडेंट्स इसको एंड तक देखिएगा, because बहुत सारी ऐसे क्वेश्चंस थे जो आप पूछ रहे थे और मुझे लगा उसकी क्लैरिटी देनी चाहिए। और साथ साथ एक और न्यूज़ है जो आप देख पा रहे हैं मेरे पीछे कि अब कल यानी सिक्स्थ ऑफ मई के बहुत इंपॉर्टेंट webinar होने वाला है, जो हमारी CBSE प्लस NPSC दोनों मिलके हमारे स्कूल प्रिंसिपल्स और हमारी जो कमेटी आप फॉर्म कर चुके होंगे आज, जो मैंने आपसे डिस्कस किया था कि आपको 5 टीचर्स अपने स्कूल से लेने प्लस 2 टीचर्स अपने नियर बाय, और वो भी एक पर्टिकुलर किलोमीटर की आपको 35 किलोमीटर्स का रेंज दे रखा था। तो वो सब, अ, जानने के बाद, और अगर आपने वो वीडियो नहीं भी देखा तो मैं आपको इस वीडियो के नीचे वो डिस्क्रिप्शन में दूंगा। यानी कल जो 6 मई को 2:30 पे हमारा ये webinar होने वाला है और बहुत से एक्सपर्ट प्रिंसिपल्स, बहुत से एमिनेंट पर्सनालिटीज उस webinar में होंगे, तो आप मिस मत कीजिएगा। और वो मिलेगा आपको यूट्यूब लाइव, यानी यूट्यूब लाइव पे NPSCIndia पे। फाइन। तो सबसे पहले आप ये देखिएगा कि कल आप 2:30 पे अपने आप को फ्री रखिए अगर आप जानना चाहते हैं डिटेल में, और जो क्वेश्चंस आपने मुझसे भी पूछे थे वो आप चैट बॉक्स में लिख सकते हैं और क्वेश्चंस को रिपीट ना करिएगा। तो एक लिस्ट बना लीजिए और उस कल webinar से पहले मेरा जो वीडियो मैंने आपसे प्रिपेयर किया था वो जरूर देख लेना, because आपको हेल्प मिलेगी कौन से क्वेश्चंस पूछने हैं, because वो लाइव सेशन रहेगा। उसके बाद भी अगर आपके कुछ क्वेश्चंस रह गए फिर दोबारा टाइम मार्जिन बहुत कम है आप लोगों के पास फिर दोबारा से चीज़ें पूछने के लिए। फाइन। तो ये जो आप देख रहे हैं ये मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा, बट जो मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं आप लोगों के लिए उसमें मैंने ये डिस्कस किया था कैसे कैसे 9 फेजेस में या अलग-अलग 9 डेट्स पे आपको अपना ये काम पूरा करना है। स्टार्टिंग फ्रॉम 5th में, यानी आज आपने कमेटी बना ली होगी, 7% की नेम आपने फाइनल कर लिए होंगे, और यानी, अ, जो प्रीवियस, अ, जो रिजल्ट्स हैं वो भी आपने गैदर कर लिया होगा। और कल यानी 6th को ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें तारीफ करनी पड़ेगी कि CBSE ने कहा था कि हम आपको ट्रेनिंग लेके आएंगे और उस ट्रेनिंग को वो कल लेके आ रहे हैं, तो आप सारे अपने FAQs पूछ सकते हैं। तो जैसा आपने देखा 10th को आपको एक रैशनल डॉक्यूमेंट, अ, फाइनलाइज करना है, उसका फॉर्मेट भी CBSE ने दिया है और इसी वीडियो में मैंने आपसे डिस्कस किया हुआ था। तो अगेन कहना चाहूंगा उस वीडियो का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, अगर आपने वो नहीं देखा तो ये सारे के सारे 9 स्टेप्स आपको वहां क्लियर हो जाएंगे। फिर आपने 15 मई को असेसमेंट करनी है, रिजल्ट बनाना है 25 मई को, चेकिंग एंड मॉडरेशन 28 मई को करना है और सबमिट करना है CBSE को 5 जून को। उसके बाद कोई चेंज नहीं हो पाएगा और CBSE इलेवेंथ ऑफ जून को, अ, आपने सबमिट करने के बाद रिजल्ट 20 जून को डिक्लेयर कर देगी। ये तो मैंने आपसे डिस्कस किया था। फाइन। बात करते हैं कल के webinar से रिलेटेड, यानी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट webinar है और जो हमारे स्पीकर्स रहेंगे या जो भी हमारे एमिनेंट पर्सनालिटीज़ रहेंगे वो भी जानना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले आप देखेंगे जो हेडिंग है आप देख रहे हैं वहाँ पे लिखा गया है कि national progressive schools conference quality commitment and excellence, यानी और मैंने बहुत सारे प्रोग्राम्स, बहुत सारे वर्कशॉप्स अटेंड भी किए हैं और किए भी हैं, और मुझे पता है क्या होती है वैल्यू ये एनपीएससी की। They work for the quality, they work for the welfare of teachers and students. Amazing amazing organisation, fine. तो जो फर्स्ट मे को लेटर आया था, फर्स्ट मे को जो आपके पास नोटिफिकेशन आई थी, आ, उसी को आगे फर्दर एक्सटेंड करते हुए ये हम प्रोग्राम लेके आए हैं Class 10th के लिए, और एल्यूसिडेटिंग यानी और सिंप्लीफाई कर रहे हैं और ज़्यादा क्लैरिटी लाने के लिए ये हमने रखा है। और आप देख सकते हैं सबसे पहले जो हमारे स्पीकर रहेंगे, और टाइम नोट कर लीजिएगा, आप अलार्म लगा लीजिए कहीं आपसे मिस ना हो। लाइव सेशन है सिक्स में टू थर्टी पी एम को। तो सबसे पहले जो हमारे स्पीकर हैं आ, हमारे Shri Manoj Ahuja ji, I A S chairman CBSE, और हमारे बहुत ही dearest doctor Sanyam Bhardwaj ji, controller of examination CBSE. And then मैं बताना चाहूँगा जो कल आपसे बात करेंगे doctor Anju Tandon ji, vice chairman chairperson हैं एनपीएससी और प्रिंसिपल हैं भारतीय विद्या भवन मेहता विद्यालय। उसके बाद हैं मिस मालिनी नारायण जी और चेयरपर्सन हैं NPSC and principal army public school Shankar Vihar. और बाकी स्कूल्स जो हैं और मैं जिनका नाम ले रहा हूँ, I I have been visiting the schools regularly for the workshops. And फिर हैं हमारे miss Sudha Acharya ji, secretary NPSC and principal ITL public school, जो अभी रिसेंटली मेरा कुछ दिन पहले यहाँ पर webinar हुआ है। Then we have got doctor Aditi Mishra ji, joint secretary NPSC and principal director DPS sector 45 Gurgaon. इनके साथ भी, इन स्कूल के साथ भी काफ़ी लॉन्ग एसोसिएशन है हमारा। And miss Asha Prabhakar ji, joint secretary NPSC and principal Bal Bharati public school Noida, और वहाँ भी तीन चार साल, ऑलमोस्ट पाँच सालों से I have been taking webinars. And then miss Meenakshi Kushwaha ji, treasurer NPSC and principal Birla Vidya Niketan Saket. तो ये सभी एमिनेंट पर्सनैलिटीज रहेंगे। और एक बात और, कोई भी आपकी क्वेरी रह जाती है तो आपको कांटेक्ट करना है मिस मालिनी नारायण जी से, जो चेयरपर्सन है एनपीएससी की, और doctor Sudha Acharya ji, secretary NPSC. Streaming live रहेगी यूट्यूब पे, और वो है उसका लिंक जो नाम है एनपीएससी। प्लीज़ आप सी भी नोट कर लीजिएगा, because जो स्कूल में आपको लेटर मिले हैं उस लेटर में वो सी मिसिंग है। तो काफ़ी लोगों के मेरे पास फ़ोन कॉल्स और क्वेरी आई है कि सर ये यूट्यूब चैनल मिल नहीं रहा है, कहाँ से ढूंढे। तो I have guided them already, और अगर अभी भी आपको कन्फ्यूजन है तो मेरी बात सुन लीजिएगा ध्यान से। एनपीएससी यानी नेशनल प्रोग्रेसिव स्कूल जो हमारा है एनपीएससी फुल फॉर्म, उनकी आपने यूट्यूब चैनल पे जाना है और अभी आप विजिट कर लीजिए ताकि आपको कल परेशानी ना हो। तो अगर आप देखेंगे इसमें लिखा है साफ-साफ कि हमारा जो ये लेटर प्रिंसिपल्स को डायरेक्ट किया गया है जितने भी CBSE एफिलिएट स्कूल्स हैं, and sponsoring students for class 10th and members result committee class 10th। तो webinar on elucidating the assessment criteria class 10th का, और वो क्राइटेरिया आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। सबसे पहले ये कहा गया है कि आप सभी जानते हैं कि फर्स्ट मई को हमने आप लोगों को एक सर्कुलर दिया था जिसमें बताया था कि कैसे पॉलिसी बनेगी for tabulation of marks for class tenth board exam based on internal assessment के बेस पे करना है, वो सबको पता है। और इसके अंदर हमने पॉइंट 29 मेंशन किया था ए पॉइंट पे, जहां लिखा गया था कि सीबीएसई एक webinar रखेगा और वो webinar हमने कल आपके लिए ऑर्गेनाइज किया है और 2:30 टाइम रहेगा इंडियन टाइम के हिसाब से, in association with the NPSC यानी national progressive school conference. Its streaming will be available on YouTube. NPS, NPS नहीं है, ये NPSC है, आप ये नोट कर लीजिएगा। और ये वीडियो इसलिए मैं लेके आया हूँ ताकि कल ऐसा ना प्रोग्राम हो भी जाए और आप यूट्यूब चैनल ढूंढते रहें। फाइन। उसके बाद है all the members are requested to kindly attend the above webinar for clear understanding of the policy and also information on related issues. The following may be noted. और यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पर छह पॉइंट हमने आपके साथ आपको दिए हैं कि जिसको आपने नोट करना है। सबसे पहले ये लाइव रहेगा, NPSC, C भी ऐड कर लीजिए इंडिया, और अभी यूट्यूब पे आप जा सकते हैं, विजिट कर सकते हैं या हेल्प ले सकते हैं आप अपने बच्चों की या स्टूडेंट्स की। Doubt if any, the same may be noted and raise on the YouTube itself. वहीं पे आपने डाउट पूछना, कोई फोन कॉल्स वगैरह नहीं है, उसी में चैट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। Kindly ensure that no question should be repeated. बार बार मैंने देखा एक ही क्वेश्चन आता रहता है तो आप अवॉइड कीजिए, और अगर आपसे पहले कोई फ्रेंड ऑलरेडी पूछ चुका है तो वेट कीजिए आंसर सुनने का। This will help in replying the maximum query during the question answer session, और आपके सारे क्वेश्चन आंसर किए जाएंगे। ये सीबीएसई का प्रॉमिस है, NPSC का प्रॉमिस है। Then webinar could be watched from the home itself by all the committee member, जो आपने आज कमेटी बनाई होगी सेवन पीपल की, अलॉन्ग विद द चेयरपर्सन जो आपके प्रिंसिपल हैं, घर बैठे आप देख सकते हैं, स्कूल आने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। उसके बाद कमेटी डिस्कस कर सकती है ओवर फोन, यानी बाद में जो भी आपका टीम लीडर है, जो भी आपका कोऑर्डिनेटर है, उनके साथ, सिटी कोऑर्डिनेटर के साथ बात कर सकते हैं। In case you have any query, the same may be communicated to the city coordinator so that after combining these could be sent to the CBSE for converting into FAQs. बहुत सारे FAQs आपने मुझसे पूछा था कि सर तीनों में से रेफरेंस ईयर अगर हमने हाईएस्ट वाला चुन लिया है तो क्या सब्जेक्ट वाइज भी वही रहेगा या हम चेंज कर सकते हैं। तो I would prefer कि आप direct from the house's mouth, यानी सीधा हमारे एमिनेंट पर्सनैलिटी से सुने कल वो क्या कहने वाले हैं। It is sanguine. अभी सैंग्विन का मतलब क्या है? हम आशावादी हैं, हम ऑप्टिमिस्ट हैं, हम, हमें उम्मीद है कि कल इस webinar के बाद आपकी सारी क्वेरी क्लियर हो जाएंगी और जो कमेटी है will be able to understand the policy well to implement the same in toto, यानी कंप्लीटनेस में आप कर पाएंगे। तो wishing a good health to everyone. तो ये वीडियो लाने का पर्पस ये था कि आपका जो कल का webinar है वो मिस ना हो जाए, और हमारे डॉक्टर संयम बहादुर जी ने बिल्कुल आज ही, अ, इन्फॉर्मेशन सारे स्कूल्स में पहुंचा दी है। इनकेस अगर आप तक नहीं पहुंची तो मेरे, मैंने अपनी ड्यूटी समझी कि मैं आप तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचा दूं। और इनकेस अगर आप यूट्यूब चैनल ढूंढ रहे हैं और अभी तक नहीं मिला तो आपकी हेल्प के लिए, अ, मैं कोशिश कर सकता हूं कि आप देखिए और आप देखेंगे तो वहाँ पे NPSC का लोगो भी बना हुआ है ब्लू कलर में, और वो चैनल आपको आराम से मिल जाएगा। तो ये आप मिस ना कीजिएगा, कल का जो webinar है इसको प्रॉपर देखिएगा, पूरा देखिएगा और अपने FAQs अभी से बना के रख लीजिए, जो कि आप देख रहे हैं कि मुझसे भी काफ़ी पूछा गया, मुझसे भी काफ़ी चीज़ें पूछ रहे थे आप लोग। Though I have tried to answer all your queries, फिर भी अगर कुछ रह गई है तो आप जरूर जरूर कल पूछिएगा, मिस मत करना। अगेन कहना चाहूँगा 2:30 पी एम पे से, और वो, वो कल है सिक्स्थ ऑफ मई, कल की डेट में, तो वो आप जरूर देखिएगा। फाइन। और कल लाइव अटेंड करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जो मैंने अभी वीडियो पोस्ट की थी आप लोगों के लिए कुछ दिन पहले, वो जरूर देखिएगा। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, ताकि आप उसको देख के अपने जो FAQs है नोट करके सीधा हमारी एमिनेंट पर्सनालिटी से आप पूछ सकते हैं। फाइन। तो I hope आपको ये हमारे एफर्ट्स अच्छे लग रहे हैं, और पिछली वीडियो को इतना लाइक करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और आपकी जो कमिटमेंट, जो आपने, आपने जो इंटरेस्ट दिखाया है इस चैनल पे, और आगे भी हम आपको पूरा करते रहेंगे मोस्ट ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन जो आपको हेल्प करेगा एकेडमिक नॉन एकेडमिक में। और जो हमारे प्यारे बच्चे कॉमर्स लेके आए हैं उनके लिए तो भर भर के वीडियो कॉन्टेंट है हमारे, हमारा आप लोगों के लिए, तो वो भी बच्चे भी, अ, इसको चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे टीचर्स मेंटो भी सब्सक्राइब करें और शेयर करें उन सभी के साथ जो चाहते हैं कि कॉमर्स स्ट्रीम के बारे में मोस्ट ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन या CBSE की लेटेस्ट अपडेट अगर आप चाहते हैं, जो भी चेंजेस होते हैं, क्योंकि हम न्यू दिल्ली में हैं और हमारा जो सर्कल है और जो हमने हमारा एक्सपीरियंस है CBSE और NCERT के साथ, उसके साथ हम आपको लेटेस्ट अपडेट रेगुलर बेस पे लेके आते हैं। So this is the most authentic channel from an expert who is training CBSE teachers and students from last 25 years. तो मैं डॉक्टर विकास विजय आप सभी को कल के लिए ऑल the best. आप अटेंड कीजिएगा, अपनी सारी क्वेरी रिजॉल्व कीजिएगा और बहुत ही प्यारा, बहुत ही अच्छा रिजल्ट हमारे नन्हे मुन्ने 10th बच्चों के लिए बनाइएगा। फाइन, ताकि वो स्माइल करें और आपको thank you, thank you कहें और ग्रेटिट्यूड दें कि उतना अच्छा रिजल्ट आया जितना वो एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहे थे। और मैं मानता हूँ ये टीचर्स के लिए बहुत टफ दौर चल रहा है, स्पेशली because हम टीचर्स को सुपर ह्यूमन बीइंग समझा जाता है। मैं भी स्कूल टीचर रह चुका हूँ 15 साल, अ, दिल्ली के बहुत ही अच्छे स्कूल में, अ, one of the top school में, न्यू एरा में। तो being a school teacher, being a PGT, I understand कि बहुत वर्क बर्डन, बहुत ही स्ट्रेस रहेगा, बट हम टीचर्स की आदत है, हमने ट्रेनिंग ऐसे ली होती है, हम हर चीज़ को बहुत हंसते हंसते संभाल लेते हैं। I know आपकी फैमिली के अंदर भी प्रॉब्लम हो सकती है या खुद आपकी तबीयत भी ठीक नहीं हो सकती है, उसके बावजूद we know कि हमारा जो एक, एक, एक पैशन है, एक डेडिकेशन है, कमिटमेंट हमारे टीचिंग प्रोफेशन में, हम इससे भी निकल के बाहर आएंगे। तो जस्ट मैं सभी से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि मिलजुल के एक दूसरे की हेल्प करके इस प्रोसेस को कामयाब बनाएं। और अगर ये कामयाब हो जाता है तो आने वाली जो अभी जो 12th, अभी जो हमारे बोर्ड के पेपर पोस्टपोन हुए हैं और 1 जून को CBSE डिसीजन लेगी, हालात को देखते हुए जो कि नहीं लग रहा कि अभी नियर जून में भी या जुलाई तक भी पॉसिबल होंगे एग्जामिनेशन होना, तो उसमें भी हो सकता है कि ये सिस्टम अडॉप्ट किया जाए। तो अगर ये कामयाब रहता है, इसका जो फाइनल रिजल्ट है वो अच्छा रहता है जो जून में आएगा हमारा, जो हमारा एंड में मई में रिजल्ट आएगा, अगर ये सब चीज़ें अच्छी होती हैं तो फिर हम कोशिश करते हैं कि रिक्वेस्ट कर सकते हैं अथॉरिटीज़ को कि 12th के साथ भी कुछ ऐसा कुछ बनाया जाए, यानी कुछ भी करें, कुछ भी करें, हम, हम, हम ये चाहते हैं पेरेंट्स, बच्चे, स्टूडेंट, टीचर्स सभी खुश हों। और CBSE हमेशा ऐसा करता आया है। और जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन एनपीएससी जैसी, वो हमेशा यही कोशिश करती है कि बच्चों के फेवर में काम किया जाए। फाइन, तो निश्चित रहिए, मिलजुल के हम काम करते हैं और ज़रूर इस जो पेंडेमिक सिचुएशन है कोविड नाइन्टीन में हम सब मिलके इसको ग्रेसफुली बाहर आएंगे और हम सब जैसे पहले की तरह अभी भी बच्चों के लिए कमिटेड हैं, आगे भी हम रहेंगे। And we will always take, we will always take the positive from all this thing. हमें नहीं सोचना कि ऐसा क्यों हो रहा है, हमें ये नहीं सोचना कि इसमें ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, फीलिंग आ जाती है, but being optimist, being positive होके हमें क्या करना है, बच्चे के लिए काम करना है, इस समाज के लिए, सोसाइटी के लिए काम करना है, तभी तो इस प्रोफेशन में हम लोग आए हैं। तो विद लॉट ऑफ पॉजिटिविटी मैं कहना चाहूँगा कि चलिए शुरू करते हैं कल से और अटेंड करते हैं 2:30 पी एम पे हमारे एमिनेंट पर्सनैलिटीज़ का webinar. वो भी अपना कीमती समय निकालकर आपको अपना अनुभव, अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने आ रहे हैं। So let's give them a big salute to them for taking out such a valuable time for all of us. Fine, तो चलिए मिलते हैं जल्दी एक और यूजफुल वीडियो में। और जाते जाते अगर एफर्ट्स अच्छे लगे तो जैसे पीछे पिछली वीडियो लाइक करिए आपने, इसको भी लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कैसे लग रहे हैं हमारे एफर्ट, और थम्स अप बनता है और सब्सक्राइब तो बिल्कुल भी। चले bye bye, take care, God bless you all, और बहुत अच्छे से अपना ध्यान रखिए इस परेशानी भरे दौर में। Take care, God bless you all.